बिसिकली हम लोग पाँछिसों में डिवाइड किया है फिर्स्ट यूसेज ओफ यूफ इस बिया इन इंडियन रेलवेड इंडियन रेलवेड में अभी यूफ इस्टामल कहां कहां पर हो रहा है लगभब एन इसे केंड पॉर्ट में है वाट इस यूफ स्देंग अबाउट डांग थो प्रंडीश श्टामल फ्रट में एन्फ परियर फिए फ्स विश्ट इंप्रोव्मेंट इन इन्फ इन इनन इन और उस उस में लोग नेक जो जोँए ऐसे किया है या इंप्रोव्मेंट कर चुके हैं तो यूए फेस्ट वाज डेवलप बहुत दिन पहले 1997 एज ब्लॉक इंटरफेस की इसाब से यूए फेस्ट डेवलप हुआ था जब एसजी नील्स या डायडो ब्लॉक इंस्ट्रुमेंट ज्यादा से ज्यादा इंडियान रेल्वें में चल सारे जो ब्लॉक इंस्ट्रुमेंट था यह सारे ब्लॉक इंस्ट्रुमेंट नॉर्माली चलता था केबल के ऊपर तो क्यूंकि यह कॉंटिनुवास करेंट लूप के ऊपर चलता था तो साउथ इस्टन रेल्वें आडियस सो हैस्प्लेंट की यह सिस्टेम को कुछ-कुछ सारे ब्लॉक इंस्ट्रुमेंट से आता है उसको लेगा और उसको इसको क facie में convert करके ट्रांसफर करेंगा दूसरें इंड में उसको रिपीट करके एकolf करेगा ऑ सैपस्रुमेंट करे और इसको software और hardware as per sale for validate किया गया है यह currently Indian Railway में जो सारे इसका application है इसका काफी सारा UFSBI का application बन चुका है खाली interface की हिसाब से नहीं दूसरे block instrument का interface की हिसाब से नहीं यह relay repetition या फिर खुद एक block instrument बनके भी उबर आया है और इसका काफी साड़ा application अभी चल रहा है जैसे interface की सबसे 17 डायडों के साथ 81 निल्स के साथ सिर्फ है क्योंकि निल्स का दिरे दिरे ऑप्सलोट होता जा रहा है auto signaling और IPS जहां पर यह कोई block के साथ नहीं सिर्फ और सिर्फ रिले repetition का काम करता है ताकि cable कम हो जाए इसके बारे में हम दिरे दिरे आएंगे बाद में तो इसमें 96 और 103 और double line block panel block proving with taxel counter जिसमें block panel के साथ UFSBI इसमें डबल लाइन और सिंगल लाइन दो वरियेंट है तो डबल लाइन में 430 और सिंगल लाइन ब्लॉक सेक्षन में 1009 अभी तक इंस्ट्राल और कमिशन हो चुका है इंडियान रेलवे में और रेलवे वाइज अगर हम लोग देखेंगे इसका installation commissioning तो यहां पर एक चार्ट दिया गया है तो सबसे ज़्यादा साउथ इस्टन रेलवे में इसेंट्राल ईयलेए में लगबक सारे रेलवेज में में किर देली य्छ इस्टोलं में पर देली के ईस्टन ओड़ा ऐं का ब्लैक ब्लैक ऐसर हो उडिकली नहीं है यह एक्षुली पटीश्वेंट्स का नाम आता है सब्सक्राइब कर सकता था और जो कि सिल फोर था उस समय जब सब्सक्राइब कर सकता है यह सब्सक्राइब कर सकता है यह इसका है यह इंपूर आउट्पूर मुल्टिप्लेक्सर तो है यह सेनलेख सिल फोर एप्रूवड है यह इसका प्रूवड है यह पहले जब आइडियो से इसका स्पेसिफिकेशन निकाला था वो था 14705 बाद में यह जब इंडिया रिवले में काफी जादा प्रूलिफरेट हो चुका है तब उसका स्पेक रिवाइज्ट हो के अभी आईरस स्पेक बन चुका है आईरस एस एक सोचार 2012 तो दोनों में कोई अंतर नहीं फिजिकली और सिस्टेमेटिकली कोई अंतर नहीं यह आईरस स्पेक में चेंज हुआ है ट्री ट्रिपल मॉड्यूलर रिडंडेंट ताकि हाई अविलेबिलेटी अल्मोस्ट परसेंट के आसपास हम लोग एचीव कर पाए और रिलाइबिलिटी भी कभी बर जाए इसका जो सारे इंपूट और आउट्पूट हम लोग रीड करते वह गैलवनिकली एन ऑप्टिकल आइसोलेट किया जाता है बाहर के रिले से ताकि इसमें फेलियोर कम हो और इसका जो पावर सप्लाई है वह बेसिकली होट स्टेंडबाई है ताकि अनिंटरॉप्टेट यह 24-7 चल सके अंडर्स्टेंडिंग UFSBI में जो जो पार्ट आता है वो है UFSBI में क्या-क्या पार्ट है बेसिकली UFSBI जो की इंटर्फेसिंग का काम में आता है यह है इसका सिस्टेम का फ्रॉंट व्यू और बैक व्यू आपको दिखाई पर रहा है सिस्टेम में मैं थोड़ा एननोटेट कर देता हूं अगर सामने से देखेंगे तो आपको एक DC-DC Converter यह जो सारे इंटर्फेसिंग रिलेज है वह आपको नीचे दिख रहा है सेम चीज़ अगर पीछे से देखेंगे तो यह DC-DC Converter इसको हम लोग बोलते हैं वागो बोर्ट इसके पीछे वाले पोर्शन में वागो बोर्ट के पीछे बेसिकली इस जगा पे मदर बोड रहते आ वागो बोर्ट और मदर बोड में में फोर्ख है बैसिकली जो रिले का स्टेटस लोग करते हैं वो पहले से वयर लानके हम लोग कि अगर नीचे आजाता है और आपको दिखाई पड़ेगा अंदर एक मदर और से यह वागो बोट से मधरवोट कनेक्टिव हुआ है इस दे बेक रिशेट बॉक्स मोडम वर्शन डिस पर और सारे जो रिल का external रिले से हम लोग कनेक्ट करते हैं यह सारे टर्डमिनल से अम लोग सिस्टेम को करते हैं बाहर वाले रिले से बाहर वाले रिले हुआ या फिर पैनल के साथ अगर इंटरफेस करना है पावर सप्लाई जो वगएरा वगएरा आता है वह सब यहां पर आता है नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग जाते हैं एक एक पार्ट को अगर यूएफस्बी आइक को हम लोग दो हिस्से में डिवाइड करें एक होता है उसका डिजिटल पार्ट और एक होता है उसका इंटरफेस पार्ट डिजिटल पार्ट में रिलेस वगएरा नहीं है जहां पर वह टोटल डिजिटल पार्ट है उसमें आता ह वह साहरे पार्ट में हम लोग details में जाहेंगी फ glowing converter चलने के लिए व biggest इस सिस्टेम चलने के लिए हम लोगों 4 लेवल वॉल्टेज लेवल्ट चाहिए तो मैं जिससे कि हम लोगों रिले को कर सकते रिले कॉंटेक्ट को शेयंज कर सके और क्यों्म सब्सकाइब spec UFSBI has to drive Q-series relay और equivalent of Q-series relay तो 24V इसको output relay को drive करना है तो इसलिए इसको 24V चाहिए 24V इसलिए चाहिए एक input contact read करना है और दूसरा output relay drive करना है 5V चाहिए क्योंकि इसके अंदर जो IC वगएरा है और microcontroller है वो सारे 5V में चलता था प्लस 12V और माइनस बाड़ा वोल्ड दो वोल्टेज लेवल से है जो कि एसपार RS232 कम्यूनिकेशन के लिए तो यह सारे voltage लेवल से चाहिए और हम लोग railway से जो input ले थे हैं that is only 24V तो 24V input लेके यह सारे voltage हम लोग DCDC converter दोरा derive कर लेते हैं तो इसी का details यहां पर दिया हुआ है input जो है वो 24V plus 20% माइनस 10% और उसका module होना चाहिए 10M का अब प्लस 20% और माइनस 10% मतलब बनता है 28.8 वोल्ट से लेके 21.6 वोल्ट या फिर 21.6 वोल्ट से लेके 28.8 वोल्ट के बीच में UFSBI सिस्टेम काम कर सकता है लेकिन बाद में यह रेंज में थोड़ा प्रॉबलम होने के वज़े से हम लोगों उसको और भी बहगा दिया है अभी इनपूट इसका वोल्टेज रेंज है 19.2 वोल्ट से लेके 30.2 वोल्ट तक यह सिस्सम काम कर सकता है नीचे 19.2 वोल्ट उपर 30.2 वोल्ट अगर यह 30.2 वोल्ट से उपर चला जाता है तो इंपूट विल शो ओवर वोल्टेज ट्रिप यहाँ पर इंडिकेशन है PS1 कार्ड में यहाँ पर इंडिकेशन है एक OV TRIP बोलके और अगर 19.2 वोल्ट से नीचे चला जाता है इंपूट वोल्टेज तो यहाँ पे यह अटर वोल्टेज टीश शो करेगा तो यह है सिस्टेम में और वोल्टेज और अंडर वोल्टेज प्रोटेक्शन और यह ओवर वोल्टेज और अंडर वोल्टेज प्रोटेक्शन से बैक करने के लिए यहां पर वन वोल्ट का हिस्टेडिस दिया हुआ है कि मतलब कि अगर सिस्टेम चल रहा है और वोल्टेज 29.8 चाई चला गया 29.8C9 या 30 वोल्ट तक चल गया तख फिर भी उस्टेम चलता लाए गया अब 30.2 जौ से ऊपर चला है गया तो फिस्टेम वर वॉल्टे़ त्रिप्ट लेकिन यह system चालू होने के लिए फिर से चालू होने के लिए यह 29.8 या 29.9 या 30 वोल्ट में चालू नहीं होगा it will start once the voltage फिर से 29.2 वोल्ट से नीचे आएगा तब जाके system फिर से चालू होता है तो एक वोल्ट का hysteresis दिया रहता है ताकि system कभी jitter mode में ना चला जाए तो यह बोथ साइड में ओगर वोल्टेज और अंडर वोल्टेज दोनों साइड में यह वन वोल्टेज का hysteresis दिया हुआ है अगर system ऑफ या थोड़ा सब्सक्राइब जैसे अंडर वोल्टेज मान लेते हैं अब मेरा system चल रहा है ठीक है कुछ 20 वोल्ट आ रहा है कुछ 19.5 वोल्ट आ रहा है तो मेरा system चल रहा है अब जैसे system 19.2 वोल्ट से नीचे चला गया input voltage मान लेते हैं 19 वोल्ट हो गया तो मेरा system driving है वो कम हो गया जैसे उसका load current drive कम हो गया तो वो वोल्ट को बूस्ट कर दिया बूस्ट करके वो फिर से 19.5 में आ गया अगर मैं यह एक वोल्ट का चलता रहता है यह जीटरी साइकल फिर चलता रहता है जैसे ही वोल्टेज कम हो जाएगा मेरा system off हो जाएगा system मेरा off हो जाएगा तो input supply ips हो या battery charger हो उसको current drive नहीं करना पड़ेगा तो उसका वोल्टेज बूस्ट हो जाएगा बूस्ट होके एक ऐसा जगह पर पहुंचा नहीं जिस level के ऊपर मेरा system अगर चालू हो सके तो फिर से चालू हुआ फिर से current रहा हुआ फिर से voltage बैट गया तो यह cycle चलता रहता है यह जीटरी इसलिए हर एक voltage में proper DC DC converter अगर design किया गया है और अगर उसमें अंडर voltage या ओवर voltage ट्रिप दिया गया है तो उसमें at least one volt का hysteresis दिया रहता है ताकि एक बाट हो जाए तो फिर से voltage अगर जिस voltage में trip हुआ है उससे एक वोल्ट से उपर ना आये तो फिर से system चालू नहीं होगा जैसे मेरा system 19.1 वोल्ट में अगर ट्रिप हो जाता है तो मेरा system फिर से 19.2 19.3 19.4 में चालू नहीं होगा system फिर से चालू होगा 20.2 में जाके system चालू होगा यह है आपका hysteresis protection इन the over voltage range as well as in the under voltage range आउटपूट जो इहां पर दिया गया है यह था input requirement 24 volt का input requirement तो system में नॉर्मली मेरा system 19.2 वोल्ट से 30.2 वोल्ट के बीच में चल सकता है और इसका नॉर्मल वर्किंग वोल्टेज है 24 रेकॉमेंडेट आप 24-25 के बीच में कुछ भी voltage आप रख सकते हैं कोई problem नहीं है इसका जो आउटपूट वोल्टेज है 24 वोल्ट पांच वोल्ट प्लस बारा वोल्ट और माइनस बारा वोल्ट मैंने आपको बता चुका हूं क्यूं क्यूं चाहिए यहां पर लिखा हुआ है वही ची कौन सा कौन सा वोल्टेज और क्यू क्या वोदों करके मौडिवूल और लग अलग से टोटल लोट को सकता है और एक मॉड्यूल अगर फिक हो जाय तो भी उस इस बागसे होता है 19.2 से और भी कम जाता है 19 आता है तो जैसे दोबार सप्लाई आएगी तो 19.2 से अगर होता है तो क्यों नहीं हो रहा है कि अभी क्या होगा जैसे आपका सिस्टेम ऑफ हो जाएगा तो सिस्टेम करेंट लेना बंद कर देता है तो वोल्टेज बूस्ट हो जाता है हो या बैटरी चार्जर में हो वोल्टेज बूस्ट हो जाए उस समय जैसे वो उसका आउट्पूट में करेंट ड्राइब करना बंद हो जाता है तो क्या होगा जैसे वह स्टार्ट हो गया माल लेते स्टार्ट करेंगा जैसे करेंट करेंगा तो जो आईपीस है जिसका बैटरी बैट गया है या फिर आईपीएस का कुछ प्रॉब्लेम है तो वो वो और नीचे चला जाएगा तब नहीं पा रहें तब कोई भी बैटरी का वोल्टेज आप गड़ ऑपन सर्कीट में लेकिन जैसे ही आप लोग डालेगे उसमें, तो क्या होता है? उसका वोल्टेज ड्रॉप होने का चांसेस रहता है. Basically, basically you understand 1 volt is a safety margin from 19.2 for restart. Yes sir. I request all participants, if they have any questions, so kindly post in a chatroom or you write it to your own diary. Because the presentation is long and we have to finish it within the time range. कि अगर वोल्टेज में इसलिए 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 जाता है क्योंकि अगर यह कि अगर किसी ने उसको एड़ेस्ट किया वोल्टेज को एड़ेस्ट करना शुरू किया वह जो आपका मेंटेनर होगा क्योंकि ओवर वोल्टेज से तो यह से नीचे आटोमेटिक नहीं आएगा तो उसको मैनुवाली एड़ेस्ट करना पड़ेगा अब मैनुवाली एड़ेस्ट करते वक्त वह देखा कि सिस्टेम का आउट्पूट वोल्टेज लेवल है अब 30.2 तक चलना चाहिए तो मैं उसको एड़ेस्ट कर देता हूं 30 वोल्ट उसे उपडल चला जाए क्योंकि लूट कंडिशन और लूट कंडिशन ये दोनों कंडिशन में को सकता नहीं लोट करेंट में हो रहा है मतलब वल्लटेज में हो रहे है वह सेम सम्क्रेंडोब्ल को उप्र या घाल या बैटरी चरजय या बैटरी कोई भी प्रॉपर कर रहा है तो ना वो वोल्टेज में जाएगा या अंडर में गया है उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लेम है ंडर वोल्तेज में वह कर नहीं कर पा रहा है और वोल्टेज में उसका फिडबेक लूप है उसमें कुछ प्राबलेम आने से ग्वर्व वोल्टेज में जाता है संग Tea गार पॉटट करेंड जादा में कुछ प्रःबले में होने से बिएफ कर सकता है कि जैसे सिस्टेम में यह यह लेना सब्सक्राइब कर दिया डिया और वो फिर से को बूस्ट किया और सब्सक्राइब लेकर तो इसके साथ साथ इसका कुछ इंटर्नल के लेक्टरिस्टिस है जैसे रिपल वोल्टेज रिपल वोल्टेज रिपल कॉंटेंट विप्टी मिली वोल्ट से लेस है साथ साथ से पास तो एक मॉडूल फोस्ट्स कि किया जाता है और एक मोडूल में और एक चेनरेट जाता है जोकि स्टेशन मास्टरूम में हम लोग बेज़ देता हैं कि एक module खड़ाब हो गया है तो kindly उसको प्रिवेंटीव मेंटेनेंस के अंदर लाया जाए और module को डिप्लेस किया जाए यह है सरब मेरा DC DC Converter का हम लोगों का DC DC Converter इन्पूट सेंसिंग अभी DC DC Converter के बाद आता है इन्पूट सेंसिंग हम लोग इन्पूट कैसे करते हैं हम लोग इन्पूट का एक पीक और एक जिसको हम लोग बोलते हैं complementary sensing हर एक input sense करने के लिए एक pickup contact और उसी रिले का drop contact sense करते हैं ताकि और complimentary की हिसाब से पता चले कि यह सच मुझ पिकआप हुआ है की नहीं या सच मुझ ड्रॉप हुआ यह जैसे हम लोग हर एक input रिले को sense करते हैं वैसे हर एक output रिले का contact को भी हम लोग feedback के हिसाब से sense करते हैं ताकि safety और जो output का integrity है वो बना रहे है तो 16 input रिले का 16 दूनी 32 contact और 16 output रिले का 16 दूनी 32 contact को UFSBI को sense करना है additionally UFSBI का दो health monitoring relay है BIPR1 और BIPR2 block interface proving relay 1 और block interface proving relay 2 इसका भी integrity check करने के लिए health monitoring relay का भी हम लोग integrity check करते हैं इसलिए इसका भी pickup और drop contact को sense करते हैं तो 16 input relay का 32 contact, 16 output relay का 32 contact, 64 contact और BIPR1 और BIPR2 का 4 contact मतलब total 68 contacts को UFSBI का microcontroller को read करना है अब यह जो context है वो कैसे read किया जाता है these contacts are read by input card, input card में हम लोगों के 6 input card है, input card एक से लेके 6 input card 1 में जो जो relay का contact आता है वो है input relay 128 का pickup drop, output relay 128 का pickup drop और BIPR12 relay का pickup drop मतलब input relay 128 मतलब 16 contact, output relay 128 का मतलब है 16 contact 32 और BIPR12 मतलब और 4, 36 यह 36 contact चला जाता है input card 1 में और सेम यही context पैरलली चला जाते है input card 3 में और पैरलली चला जाते है input card 5 में और बाकी बचा input relay 9 से 16 और output relay 9 से 16 मतलब 16 और 32 contact चला जाता है input card 2 में पैरलली input card 4 में पैरलली input card 6 में तो आप यहां से देख सकते हैं कि input card 1 और 2 को हम लोग अगर मिला दे तो normally हम लोगों को अगर input card 1 और 2 को हम लोग add करते हैं तो आप देख सकते हैं एक से कर देता हूं तो input relay 1 से लेके 16 तक और 16 तक आउटपूट रिले एक से लेके 16 तक और बियाई पी और 12 सारे जो मेरा context है तो यह basically input card 1 और 2 में आ रहा है लाइकवाइस यह सारे input आ रहा है मेरा input card 3 & 4 के बीच में और सारे input context जो आ रहा है वह 5 और 6 के बीच में भी हमको मिल रहा है ऐसे हम लोग input को sense करता है अब input card में क्या होता है basically हम लोग जो input रिले का contact sense करता है that is 24 वोल्ट के दवारा sense करता है 24 वोल्ट हम लोग सेंस करता है regulated supply 24 वोल्ट सेंस करते है लेकिन यह सारे जो input है basically sense करना है हम लोगों को optocoupler opto isolation आप यह input card में देख सकते हैं यहां पर सारे optocoupler ऐसे 36 बैठा हुआ है इन्पुट का सोला कॉंटेक्ट आट आट आउट पूट का सोला कॉंटेक्ट और द्वी आइप्यांट का चार कॉंटेक्ट 36 कॉंटेक्ट where is input card 2 में तो सिर्फ 32 कॉंटेक्ट चाहिए क्योंकि बाईप्यार वान्टू तो इसमें है नहीं interchangeable नहीं रहेगा कि यह आपस में interchangeable बना रहे तो हम लोग input 1 में भी 36 आपटो कॉपलर डालके 36 input sensing का प्राविशन रखते हैं input card 2 में भी हम लोग ऐसे ही 36 input card sensing को सेंसिंग का प्राविशन रखते हैं जब इसका मतलब same input card अगर आप input card का slot no.1 में डालते हैं तो उसका 36 के 36 optocoupler use हो जाता है और उसी input card को अगर आप input card 2 के slot में डालते हैं तो उसका जो last का 4 optocoupler है वो spare पर आ रहेते हैं यही बात है बाकि सारी input card input card 1 2 3 4 5 6 are identical and interchangeable with one another input card 1 के साथ 2 को interchange कर सकते हैं 2 के साथ 1 के साथ 3 3 के साथ 5 इसी के साथ भी किसी को interchange कर सकते हैं input card में next input card में यह physical connection कैसे रहता है यह थोड़ा देख लेता है क्योंकि यह error जब समझने जाएंगे तब ज्यादा काम में आएगा यह normally हम लोग यहां से 24 वोल्ट रिले कॉंटक्ट के द्वारा लेके आते हैं वागो बोर्ड में जैसे मैं बता रहा था वागो बोर्ड से एक फ्लैट के बले फरसी के बल द्वारा यह पहुंच जाता है अब यह पहुंच जाता है इस अब इनपूट कार्ट से यह डेटा जो आया है जैसे यहां पर दिखाया गया है सारे इनपूट कार्ड मैंने सेंस कर लिए इनपूट के बीच में 3 और 4 के बीच में और 5 और 6 के बीच में अब 1 और 2 से डेटा चला जाएगा cp e-mail तो 3 और 4 से चला जाएगा c-p-u- B में और 5 और 6 से चला जाएगा c-p-u-c में तो ये सारे अलग होनों से ये फाइदा है, अगर input card A या 2 में कुछ problem आया, अगर ये खड़ाब हुआ, तो ये सिर्फ और सिर्फ CPU A को effect करेगा, ना कि CPU card B या C को effect करेगा, CPU B ये इसके वज़े से CPU B और C दोनों healthy रहे गया, ऐसे ही अगर 3 और 4 में कुछ problem हुआ है, तो B को effect करेगा, 5 और 6 में कुछ problem हुआ, तो C को effect करेगा, तो इस हिसाब से फायदा, ये 2 out of 3 में फायदा है ऐसा हुआ, कि CPU A खड़ाब हुआ, तो भी B और C से मेरा system चल सकता है, CPU B खड़ाब हुआ, या फिर इसका corresponding input card खड़ाब हुआ, तो भी मेरा system A और C के वज़े से चल सकता है, इसलिए 6 input card दिया गया है, और input card को CPU card के साथ pairing किया गया है, ताकि common failure, common mode failure, अगर input card 1 और 2 से ही, मैं अगर CPU card A, CPU card B और CPU card C, तो फिर क्या problem होता है, input card 1 और 2 में कोई भी problem हो गया, तो फिर मेरा 3 CPU card एक साथ बैढ़ जाता है, इसलिए मेरा 2 और 3 का जो redundancy का purpose था, वो solve नहीं होता है, इसलिए हम लोग input corresponding CPU रखे हैं, अब CPU card में आने के बाद data को debounce किया जाता है, मतलब data को stabilize किया जाता है, कोई भी data को relay contact हम लोग जब read करते हैं, तो उसका जैसे contact होता है, contact bouncing होता है, contact bouncing के बाद ही, debounce करने के बाद ही हम लोग तैयर कार पाते हैं कि yes, this input is valid, whether it is pickup or drop, this input is valid only after कुछ समय बाद, मतलब relay pickup हुआ, साथ-साथ मैंने बोल दिया, ऐसे नहीं हो सकता है, क्योंकि यहां पर contact bounce होता है, input अब debouncing के बाद जो आता है, वो है इंटर प्रोसेसर data validation, input data validation after inter processor communication, मतलब CPU card A के पास जो data आया है, वो क्या करता है, वो CPU card B को भेज़ देता है, B का data जो आया है, वो CPU card C को भेज़ देता है, और CPU card C वैसे ही CPU card B को अपना data भेज़ता है, और CPU card C अपना data CPU card A को भेज़ता है, likewise CPU card A भी अपना data CPU card C को भेज़ता है, और यह आपस में बात करता है, मेरा खुद का data और मेरा neighboring CPU का data सेम है की नहीं, at least A का data B से सेम ना हो, C से सेम हो जाए, या फिर C का data A से सेम ना हो, तो B से से सेम हो जाए, तो at least एक neighboring CPU से मेरा data सेम होना चाहिए, this is called inter-processor communication, inter-processor communication से data को validate किया जाता है कि मेरे पास जो data आया है, वो that data is right or wrong, उसके बाद उसमें CRC code add किया जाता है, this is just like an encryption of data, कि data में कुछ भी, मतलब data में कोई बाहर से कोई noise के वाज़े से data में कुछ problem हो गया, या फिर किसी ने hack कर लिया, यह ना हो, तो इसलिए data के अंदर CRC code को add किया जाता है, और add करने के बाद यह data input sensing होता है, होने के बाद यह पहले debounce, फिर validate, CRC code add, यह add करने के बाद हम लोग नेक स्टेप में पहुंचते हैं, वह data को control and communication card में भेज़ देना, ताकि data दूसरे station के लिए निकल जाए, मतलब relay का contact जब make होता है, तो relay का contact मतलब snap type make नहीं होता है, make break करके relay contact stabilize होता है, जैसे मैं अगर आपको दिखाता हूं, अगर relay अगर कोई pickup होता है, sorry, relay pickup जब होता है, तो ऐसे करके स्टेट लाइन नहीं जाता है, DC मतलब ऐसे स्टेट लाइन नहीं होता है, relay contact जब pickup होता है, relay make jump होता है, तो ऐसे, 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 switching रहता है, उसके बाद यह steady state में पहुंचते है, तो यह जो switching part है, relay का switching part है, this part has to be nullified before I can say this data is valid, relay isn't picked up, वैसे ही relay जब drop होता है, वहाँ पे भी ऐसे switching part रहता है, switching part को पहले discard करना पता है, that is called debouncing, on-off में digital level में microcontroller, microsecond level में read कर लेता है, तो क्या होगा, अगर उसको लगेगा, यह relay switching वह बार बार करके data को on परेगा, एक data को off परेगा, क्योंकि वहाँ पे data switch कर रहा है, तो पहले उस time तक उस data को nullify किया जाता है, nullify करने के बाद ही, micro processor और microcontroller can ensure, yes that relay is in picked up condition, और in dropped condition, उसको बोला जाता है, relay का contact debouncing, relay, switch, push button, यह सारे में, contact debouncing is a vital part, contact को पहले debouncing कर लिया जाता है, उसके बाद ही उसको validate किया जाता है, कि हाँ यह relay pickup हुआ है, या फिर यह relay drop हुआ है, और खास करकि Q-series relay में, जहां पर हम लोग metal to carbon use करते हैं, metal to metal में फिर भी थोड़ा सा snap action होता है, लेकिन metal to carbon में कभी भी snap action नहीं होता है, वहाँ पर एक rubbing action होता है, metal to carbon में, और rubbing action के वज़े से यह debouncing period जो है, वह काफी जादा हो जाता है, relay का data validate करने के लिए, this is as high as 100 millisecond, जो ऐसे हम लोग बोलते हैं कि यह 40 millisecond के अंदर, मतलब Q-series relay steady state में पहुंच जाता है, लेकिन safety में हम लोग इसको लगबग 100 millisecond तक कोई भी relay का contact make, मतलब change of state नहीं ही लेते हैं, 100 millisecond तक relay pickup होने का 100 millisecond बाद ही उसको हम लोग ensure करते हैं, this is a proper change of state और यही होता है data debouncing, तो जैसे मैं बता रहा था कि यहां से contact आया, तो contact से मेरा voltage जो आएगा हुआ है 24V, या फिर relay drop है तो फिर 24V के जगा आएगा 0V, फिर input card में यह 24 और 0V basically 5V अगर relay pickup है तो 5V, अगर relay drop है तो 0V, इसमें change होके यह CPU card में जाएगा, CPU card में inter processor communication होगा, A से B, फिर A से C, फिर C से A, ऐसे inter processor जैसे मैं बता रहा था पिछले में, inter processor communication होगा, inter processor communication होने के बाद, यहां पे जो 5V और 0V था, यह 5V और 0V अगर यह आपस में देखा, इसका दो काम है, एक तो है control, दूसरा है communication, तो मैं पहले communication के बारे में थोड़ा बता देता हूं, फिर control पार्ट में आऊंगा, 5V और 0V इसको बोला जाता है, नॉर्मली UART data, UART, यह यूसर्ट टाइप भी हो सकता है, यह बेसिकली एक TTL लेवल डेटा है, मतलब TTL आइसीज होता था उस समय तो TTL लेवल डेटा है, 5 पाइब मतलब 5V मतलब हम लोग बोल देते हैं, और 0V मतलब इसको बोल देते हैं हम लोग और यह जो डेटा है, यह बेसिकली पैरलल डेटा है, मतलब पैरलल डेटा कम्मिनिकेशन कार्ड में आके पहुंचते, अब यह UART डेटा मैनुफेक्चरर की हिसाब से, डिजाइनर अपने हिसाब से बनाता है, तो डिजाइनर अपने हिसाब से बनाया, तो फिर इस नॉट यूनिवर्शल, मतलब सारे इंस्ट्रूमेंट इसके साथ नहीं कर पाएगा, तो इसको पहले हमको सारे इंस्ट्रूमेंट के साथ कम्मिनिकेट कर पाए, इस इक स्टेंडर्ड में लेके जाना एक स्टेंडर्ड कोमिनिकेशन प्रोटोकॉल में लेके जाना है तो यह स्टेंडर्ड प्रोटोकॉल जो लोगों ने उस समय चूस किया था वह है RS 232 जो कि बहुत ही कम्मस प्रोटोकल है सिरियल कॉमिनिकेशन प्रोटोकॉल रस 232 वेरी इजी यूज लेकल का जो लेवल कंवर्शन का काम करता है क्या होता है रस डू-32 में यह हम लोग जो बोला था ऑन मतलब पाज वोल्ट उन इकुल सब्सक्राइब करेंगा तो यह हो जाएगा प्लस ट्यूल टू टू फाइब टी टील लेविल में जब आ जाता है तो इट विल भी लाइक माइनस ट्यूल वोल्ट एसपर आले स्टू टू कमिनिकेशन प्रोटोकॉल वैसे ही ओफ जो मैं बोल रहा था आफ मतलब टी टी लेविल में जीरो वोल्ट होता है तो यह इसी को अगर आले स्टू टू में मैं कॉन्वर्ट करूंगा तो यह हो जाएगा प्लस ट्यूल पो आज्य जो यह जो लेवल कॉनवर्शन है अन डेटा को माइनस में करना और अफ-डेटा को प्लस ट्यूल में wealth करना यह लेविल कॉनवर्शन का काम करता है communication card और यह जो मैंने प्लस बाड़ा वोल्ट और माइनस बाड़ा वोल्ट डिसी डिसी converter के बारे में जब बता रहा था तो उहां पर मैंने बताया था यह प्लस बाड़ा वोल्ट और माइनस बाड़ा वोल्ट काम ने आएगा मेरा communication में तो आप देख सकते हैं 24 वेल्ट से यहाँ पर जो 24 वोल्ट है वो 24 वोल्ट रिले कांटेक्ट सेंस करता है 5 वोल्ट से मेरा आइसी वगरा चलता है और Π्लस 12 वोल्ट मैंनस 12 वोल्ट सो मेरा communication चलता है और यह convert होने के बाद एक तार से TX निकल जाता है, transmit data निकल जाता है, और यहां पर फ़ड़ा उल्टा दिखाएगे, एक तार से RX, दूसरे end से RX निकल जाता है, as per RS232 protocol, और इसके साथ साथ एक तार और रहता है, that is called ground, three where communication रहता है, RS232 में, एक होता है TX, एक होता है RX, और एक होता है ground, TX मतलब transmit data, RX मतलब receive data, और ground मतलब common potential point, इसको कभी-कभी TX के जगा TD भी बोला जाता है, RX के जगा RD भी बोला जाता है, तो basically RS232 एक communication protocol है, वो भी digital communication protocol, जो की universally accepted है, मतलब कोई भी RS232 device के साथ मेरा UFSBI काम कर सकता है, और इसके साथ साथ मैं जैसे बोल रहा था, इसका control part है, इसका control part यह है कि इसके अंदर दो health monitoring relay है, यह बियाई-पियर 1 और बियाई-पियर 2, basically यह बियाई-पियर 1 और बियाई-पियर 2 relay को UFSBI का CPU card का software drive नहीं करता है, यह basically यहाँ पे control and communication card में एक hardware है, जिससे यह बियाई-पियर 1 और 2 drive हो जाए, और बियाई-पियर 1 और 2 हर 15 minute में toggle करता है, एक चीत खली याद रखिएगा, कि बियाई-पियर 1 और 2 में से यह तो दोनों ही pick up रह सकता है, यह फिर कोई भी एक pick up रह सकता है, अगर system healthy है तो, system अगर fail कर जाए, तो दोनों के दोनों relay drop हो जाएगा, इन नॉर्मल वर्किंग कंडिशन, healthy state, ऐधर बियाई-पियर 1 और बियाई-पियर 2 और बोथ, अगर रह सकता है, और जब fail करेगा, तो दोनों relay drop हो जाएगा, और दूसरी बात, कि BIPR 1-2 drop होने से system fail नहीं करता है, system fail होने के वज़े से BIPR 1-2 drop हो जाता है, this is the dropping of BIPR 1-2 is the after effect of the system failure, तो system failure का कोई वज़ा होगा, इसलिए BIPR 1-2 drop हो जाता है, और BIPR 1-2 drop होते ही, system में, जो output enable voltage था, वो withdraw हो जाता है, system से, ठेक ऐसा, तो this is a health monitoring relay, just like V-Core relay in EI system, अब मेरा जो RS-232 data निकल के आया CC card से, यह RS-232 data maximum 50 meter drive हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा 50 meter इसका driving distance है, तो दोनों station के बीच में, अगर मुझे चलाना है, क्योंकि RS-232 basically एक digital data है, तो digital data ऐसे भी ज्यादा दूर तक drive नहीं हो सकता है, अगर ज्यादा distance drive करना है, तो data को analog में convert करना है, अब analog में convert करने के लिए system में modem लगाया जाता है, अब यह modem, हम लोग अभी तक जो-जो modem use किये हैं, वो है normal standard, जो की E&M voice channel में काम कर सकता है, या फिर quad cable में काम कर सकता है, जो की standard supply modem रहता है, added हम लोगों ने अभी serial to E1 converter, अगर आप लोग E1 channel दे सकते हैं, तो serial to E1 converter प्रोवाइट करते हैं, या फिर dark fiber, अगर आप सीधा-सीधा एक fiber का एक core प्रोवाइट कर सकते हैं, तो हम लोग उसको भी serial से fiber में convert करके दे सकते हैं, और microwave में भी हम लोग चला सकते हैं, हाँ सर, बोलिये सर, अगर आप channel level पर connectivity दे रहे हैं इसको UFSBI को, तो modem की जरुत पड़ेगी सर, चैनल मतलब सर, कौन से चैनल, अगर आपको UFSBI को एक even दे रहे हैं, तो आपन को modem की जरुत पड़ेगी, लेकिन आपन चैनल दे रहे हैं, जो एक even में 30 channels होते हैं, चैनल दे रहे हैं तो यह modem की जरुत पड़ेगी जरुत नहीं है सर, जैसे मैंने बता रहा था, आपके पास आपके पास आपके पास आपके जो डिवाइस है, कॉम्मिनिकेशन डिवाइस है, पीडी मक्स जो है, अगर उसमें RS-232 रीट करने का प्रोविशन है, जो कि आभी काफी सारे पीडी मक्स में आ रहा है कि वो डारेक्ट रिटी डिजिटल डेटा को रीट कर सके, तो मोटिम का ज़रूरत नहीं, आप सिदा-सिदा RS-232 को आपका पीडी मक्स में लगा सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा, RS-232 अप्टू 50 मीटर ड्राइव हो सकता है, उससे जाधा नहीं, मतलब आपको सेम रूम के अंदर ड्राइव करना परता है, क्योंकि RS-232 में बहुत कम रहता है, तो सेम रूम के अंदर आपका पीडी मक्स होना चाहिए, और मेरा सिस्टेम रहना चाहिए, और आप RS-232 को, अगर आपके पास RS-232 रीट करने का प्राविशन है, तो आप RS-232 डाइडेक्ट लेके आपका पीडी मक्स के थूरू दूसरे एंड में लेके जा सकते हैं, उस समय कोई मोडेम का अलग से मोडेम का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, तो आप सेम रूम में रखने का अधा तो कोई बात होई नहीं नहीं टेक्निकली ठीक है, लोकल जो पीडी मक्स है न वो तो मेरा यूएफस भी आई और उसके कोर्रेस्पोंडिंग जो लोकल पीडी मक्स है, अगर आप सिदा सिदा आरेस्टू थर्टी तू लेना चाहते हैं तो सर यह फिप्टी मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए यह डैट टू सेम रूम में क्योंकि यह आरेस्टू थर्टी टू डेटा बहुत वर्णरेवल होता है सर्था नॉइस वगड़े से बहुत प्र अब लोग बनाते हैं सर उसमें भी आड़ेस्टू थर्टी टू अब डाइरेक ले सकते हैं हम लोग का जो मक्स हां सर बोली अब जो आप 50 मिटर डिस्टेंस बता रहे हैं यह आपकी युए फस्वी से पीडि मक्स की डिस्टेंस से हाँ युए फस्वी आई से आपका है है हलो हां यह पीडि मक्स से मेरा सिस्टेम का डिस्टेंस है मैक्सिमम आरेस टू थर्टी टू जो लेके जा सकता हूं वो डिस्टेंस है 50 मिटर डिस्टेंस लेवल में नहीं बोल रहा हूं सब्सक्राइब लेके जाएंगे 110 वोल्ट के लेके जाएंगे तो इसलिए हम लोग मोडम देते हैं जहां पर आप पीडिमक्स से वॉइस एन्म वॉइस चैनल निकालते हैं यह तो वॉइस है इसमें कोई डिस्टेंस का लिमिटेशन नहीं है इसके साथ साथ और एक क्राइटरिया भी बता रहा हूं प्रोटेक्टेड होना चाहिए मतलब से अलग से आप बाहर से लेके जाने से दिक्कत होता है यह सब है थे से इकाल में प्रेफरे बलीट फूरवी इन सेंट रूम लेक्स रख टो यह तो पहुंच गया दूसरे इंट का मोडेम में पहुंचने के बाद यह बिसिकली जो डेटा दूसरे और का मोडेम में पहुंचा है कर देटा को प्रोसेस करता है उस तरफ बी इंटर प्रोसेसर कमुनिकेशन होता है इंटर प्रोसेसर कम्मिनिकेशन होता है यहां ग्राइब मेरा जो आया है वह सेम है कि नहीं एक नेवरिंग के साथ उसके बाद अगर यह श्यूर हो जाता है हाँ मेरा डेटा से ही है तो फिर यह डेटा को यह आउटफुट काड में भेज देता है कि तो जैसे हुआ यहां पर प्लास बाड़ा वॉल्ट कि मंइनडरा वॉल्ट आया आरेश-232 के वज़े से उसको पांच वॉल्ट और स्ट रिजरो वॉल्ट में कॉनवर्ट कर दिया यह पांच वॉल्ट और ज्रो वॉल्ट अल्टिमेट्ली चला गया मेरा आउट्पूट काड में अब 5V और 0V से तो रिले पिक अप नहीं होगा क्यू सीरीज रिले तो यह 5V और 0V को हम लोगों को 24V में कॉनवर्ट करना है यह कॉनवर्ट्षन होता है यह DC-DC कॉनवर्टर के द्वारा यह सिस्टेम का अंदर एक DC-DC इन्विल DC-DC कॉनवर्टर है आउट्पूट काड में जिससे यह आउट्पूट कॉनवर्ट होता है अडिशनली कॉनवर्शन के साथ साथ आईसोलेशन भी होता है सारे आउट्पूट आपस में और एक नेगेटिव दोनों कि हर एक आउट्पूट रिले आईसोलेटेड रहता है एक दूसरे से एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव ड्राइब करता है एक एक आउट्पूट काड से तो आउट्पूट काड वन जो है वह आट आउट्पूट रिले को ड्राइब कर सकत प्लसके है नव से गड़त वैसे यह दूनों आउट्पूट काड आइडेन्टिकल है और यह दूनों आपस में इंडर्चेंजबं टेपेंडिंग अपन डिपेक्बस का कॉंटेक को रीडबेक करके डीटा का यह आउटफूट रिले का इंटिग्रिटी चेक कर लेता है और इट्स सेफटी परपस यह आउटफूट कार्ड है जहां पर डीज़ीजी कनवर्शन दिखाया गया है तो जैसे मैं इंपूट रिले कैसे सेंस कर रहा है वह बताया था वहाँ पर यहां पर मैंने दिखाया इस सर्कृट में हम नहीं दिखाने का कोशिश किया कि ऐसे आउटफूट रिले पिक अपोता है आउटफूट कार्ड में एलेडी इंडिकेशन हर एक आउटफूट के यही सेम पिजिकल कनेक्टिविटी है और यह जो मैं इंपूट रिले और फर्सी केबल के बार में बना रहा था वह है यह है बिसिकली आपका यह है बिसिकली वागो बोर्ड जो कि अभी यहां से खुल के नीचे आज़का है और यह फ्लैट केबल द्वारा यह मदर बोर्ड के साथ कनेक्टेड रहता है सारे इंपूट का और सारे आउटपूट का फीडबेक का कॉन्टेक्ट आउटपूट रिले का कॉयल का ड्राइ यह जो कनेक्टर है बिसिकली मदर वोट डेटा कनेक्टर कम्यूनिकेशन कनेक्टर है इस इस दा पावर कनेक्टर सिक्स्पिन पावर कनेक्टर जो यह सब्सक्राइब का अंदर मदर बोर्ड में लगा हुआ है सर्फ जैनल लेबल पर दे सकते हैं ईवन लेबल पर दे सकते हैं इवन रहें का से अगर आपके पास वाइवर घाली पराहुए तो आप सिदा सिद्धा मुझे थावर एक सिर्वाइवर इक्कलाने के लिए एक साइवर लेकिन लेकिन लेवल को भी आप ज़्यादा दूर तक ड्राइब नहीं कर सकते हैं मेरा सिस्टेम से आपका जो पीडिमक्स का इवान है ठीक है इवान चैनल है उसको डिस्टेंस भी 50 मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए अगर सेम रूम में अगर आप दे सकते हैं इवान डैट विल भी मच बेटर आपका प्लिमक्स का वाइस चैनल अगर मॉडम नहीं लगांगे तो मीडिया चेंजवर फैसिलिटी जो है वह हम लोग प्रोवाइट करते हैं आरेस टू थर्टू लेवल में मतलब मोडम लेवल में नहीं तो मेरा इसे जो निकलता है मदर वोट से अरेस टू थर्टी टू उसको डिवाइड करते हैं तो मोडम लेवल के साथ हम लोगों का कोई यह नहीं है अब कोई भी मोडम लगाई है सीरियल टू इवान सीरियल टू फाइवर और उसमें रहेगा सर तो यह बैसिकली दा स वान और फाइवर अल्टरनेटिव मीडिया ज्यादा दे रहे हैं तो वो मोडम भी हम लोग सप्लाइ कर रहे हैं लेकिन इस बेसिक मोडम तो बेसिक मोडम का फ्रॉंट पैनल डिस्प्ले एक सेकेंड सर्ट पैनल में फर्स्ट है पावर सीडी कैरियर डिटेक्ट आर्डी ड गश्याद दूसरे एंड से जब डेटा डीसीव होता है एस्डी सेंडिंग डेटा और लुप इस लूप यह बैसिकली यह लूप कब जलता है आप लोग जानते हैं पहले का जो मोडम था उसमें कुछ साउंड आता था कि लिंक अप होने का कोशिश कर रहे हैं तो मोडम में कुछ साउंड आखता नएच से पता चलता था इस ट्राइंग टू कम्मिनिकेट और लिंक अब तो लोगों का इस मोडम में ऐसे साउंड वगेरा कुछ नहीं है यहां पर एक लूप बोलके इंडिकेशन है यह बलिंक करता है इससे पता चलता है कि यह मोडम दिस मोडम इस ट् सब्सक्राइब। अगर आप लिखना चाहते हैं το काइनली लिख लीजिए यह प्रेजंटेशन में देना चाहिए था कि वैसे मैनुवल में रहता है हम लोगों का फीन में चार और यह है पीन कन configuration पीन नंबर तीन में रहता है टी एक्स चार में रहता है आर एक्स और आठ में रहता है जो कि फोड़ा सा लेकिन हम लोग अगर आप कोई भी दूसरा इसके साथ इसको लगाना चाहते हैं तो हमें से याद रखिएगा तीन में टीएक्स रहता है चार में आरेक्स रहता है आट में ग्राउंड रहता है और उस हिसाब से इसको कनेक कीजिएगा और यह तो आरेस्टु थेट्टु एंड हुआ डेटा और लाइन में एक पांच उसरी वान और नाइन और और पांच और छे एक में टी एक्स एनलोग डेटा निकल के जाता है और एक में आरेक्स एनलोग डेटा आके घुसता है सब्सक्राइब लिब सब्सक्राइब ट्रेटिक्राइब एंथ को इस अख़ूर कि एफ फट्रेट्ड है और इस तरफ से अनलोग डेटा निकल जाता है और इसके साथ साथ बारे में थोड़ा देना चाता हूं यहां पर यह लूप नॉर्मल स्विच तब काम में आता है जब मेरा सिस्टेम का लिंक हो चुका है और आप अगर चेक करना चाहते हैं कि लिंक फिल का वजया क्या है लिंक फिल इन चीज के वज़े से हो सकता है और आपका कम्मिनिकेशन चैनल काड मोडम कम्मिनिकेशन चैनल तो सबसे पहले हम लोग यहां पर जो लूप नॉर्मल स्विच है पोजिशन में डालते हैं तो सिप्यो काड में जीरो सि आना चाहिए उस समझ क्या होता है जब यह लूप बोजिशन में डालते हैं और जाने वाला था डेटा त्रू आपका मॉडूलेशन एंडी मॉडूलेशन उसके वज़े यह बेसिकली लूप बैक हो जाता है टी-एक्स को लूप बैक करके आरेक्स में डाल दिया जाता है और इस समय करता है इसका मतलब CPU अपना ही डेटा अपने आपको मिल रहा है तो वह एक एरर शो करता है लेकिन इससे फायदा भी होता है हम लोग यह भी पता करते हैं कि हां मेरा डेटा सीप्यू सीसी काट से निकल रहा है तार से आके मोडम में घुच रहा है मोडम में प्रॉपरली भीक रहा है घुच करते हैं कि मेरा कर साय है और अभी मोड हैं का अनलोग साय है कि उत्हसां वह देखने के लिए जो है वह मैं बाद में बताता हूं लेकिन डिजिटल पर्फ थे मोडम औरцमाब्शी काट और the connectivity from cc card to modem is healthy यह चेक कर लेते हैं हम लोग 06 से अगर 06 नहीं आता है तो आप पूछ सकते हैं कि कौन सा खराब है cc card खराब है या modem खराब है अगर ऐसा होता है कि 06 नहीं आ रहा है तो आप देखिएगा cc card से जो तीन तार निकल के आता है और ग्राउंड वह तीन तार को तीन तार में से टी एक्स और आरेक्स का तार को अगर आप शॉट करेंगे जो की एवलेवल है रिसेट बॉक्स के पीछे उस दोनों तार को अगर शॉट करेंगे तो भी 06 आना चाहिए यह और 06 आ गया तो फिर इसका मतलब cc card सही है और अग पाट में एक्स जो होता है इस बेसिकली ट्रांस्मीट पावर जो आता है वह प्रॉलेवल में एक होता है जो सब्सक्राइब में जो मैं दोनों मिलीवोल्ट बता आवह उनलोडेट कंडिशन में डिपेंडिंग अपन यस एक्षनल केल केबल का लेंद्ध कितना है जो हम लोग केबल का कनेक्ट वीटी कर रहे हैं उस हिसाफ से अपका लोड़ेट कंडिशन में टी एकस वैलू चेंज हो जाता है तो सबसे यह वैलू अगर आप पूछेंगे तो लगबग ड्रॉप होके 220-230 मिली वोल्ट तक आ सकता है 180 से 220-200 millivolt तक आ जाता है यह value drop होके तो सबसे वरिया है जब installation commissioning कर रहे हैं हम लोग या फिर normal working time में इसका schedule maintain कर रहे हैं तब इसका millivolt level जरूर चेक करके आसपास कहीं पर रख दे और during failure इसका यह TX value को आपका standard value से match कर ले अगर TX value standard value से नीचे आ रहा है तो फिर हो सकता है यह modem खराब है आरेक्स में भी एक चीज़ याद रखिएगा आरेक्स में हम लोगों का जो minimum अरेक्स लेवल है that is 50 millivolt 50 millivolt से नीचे आगर आरेक्स वैलू आ जाता है तो फिर chances है कि link फेल हो जाएगा अगर 50 millivolt से उपर आ रहा है तो फिर आपको चेक करना है कि 50 millivolt से उपर आ रहा है और आड़ी का इंडिकेशन आ रहा है कि नहीं यहां पर आड़ी का इंडिकेशन नहीं इसका मतलब इस मोडम का आड़ेक्स पार्ट में कुछ प्रॉब्लम है तो मोडम को चेंज करना है तो दो चीज़ देखना है एक टी-एक्स में अनलोड़ेट कंडिशन में मिलीवल्ट 350 millivolt या फिर 600 millivolt या फिर आप चेक कीजिए हां टी-एक्स में उतना मिली वोल्ट निकल रहा है कि नहीं अगर नहीं निकल रहा है तो चांसे सब्सक्राइब आपको बाद में देखना है लकिन अगर 50 millivolt से नीचे नहीं जाना चाहिए अगर 50 millivolt से नीचे गया है तो आपका चैनल में इसके साथ-साथ एक एंसर और इंट स्वीच है जो कि कोई भी मोड़े में रहता है एक एंड में और इसके साथ-साथ आगर आप यहां पर लिखा हुआ नहीं है आप फ्रिक्वेंसी लिठना चाहते हैं जोट笑ी जोर अलग अलग स्रीक्वेंसी हो जाता है अनसर मोड्स में प्रिक्वेंसी रहता है हांव chain को तो इसलिए हमेशा आप जब चेक करेंगे यह सिस्टेम को अगर प्रॉपरली मेंटेन करना है और यह सिस्टेम थर्टी डिवी लॉस तक चलता है तो हमेशा यह 30 टीवी लॉस जो आप चेक कर रहें यहां पर चेक कर रहें आप चैनल का लॉस चेक कर रहें क्योंकि इतना फ्रिक्वेंसी बरता है लॉस उतना बर जाता है और अभी जो नया नियमा है अंड्रेट थाउजन हर्ज में फ्रिक्वेंसी चेक करने का तो इस में इस मोडे में वह लागू होता है अगर लॉस पचिस दीवी दिखा रहा है तो यह डेफिनेट है कि यह 2400 हर्ज में अगर 25 दीवी या बीच दीवी लॉस होता है तो फिर आपका 2400 हर्ज में यह 30 दीवी सो उपर ही चला जाएगा तो इसलिए हमेशा यूफस्पी का चैनल को 2400 हर्ज में जरूद चेक कर यह जो आप जिसे पार सप्लाई जो मॉडिल से उसकी हेल्फ मोनिटरिंग करता है या यह बाकी तो उसमें चैनल लेवल के हेल्फ मोनिटरिंग के लिए कि पर इसके बारे में अभी काफी सजेशन आया है कि इसका जो डीविल मेल मेजर करके कोई मेल का मॉनिटरिंग करके उसका कोई इंडिकेशन या मतलब जो ऐसे प्रेडिक्टिव इंडेनेज अगर चैनल में डिटोरेशन हो तो वी कम तो नो एट अर्ली स्टेच राइट सर राइट सर उसके उपर हम लोग काम कर रहे हैं यह व और यह का आर्किटेक्ट नेक्स आते हैं इस्टालेशन प्रवल शूटिंग एंड में इस जाने से पहले अगर इस लेवल तक कोई कुछ डाउट है तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह लूप जो आपने पता है सर मॉडम में करते हैं सर मॉडम कार्ण प्रॉलम है या चीकड़ कार्ण प्रॉलम है सरी थोड़ा सा पता सकते हैं कि सरी छोड़ गया जब लिंक फिल होता है तब एरर कोड आएगा उसके बारे में मैं बाद में बताऊं गाएगा लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा जब लिंक फिल चेक करते हैं तब कोई एरर नहीं होता है या फिर मेरा मोडम में प्रॉलम है या फिर अपको पता चला कि इसके बारे में धीर दीर बताऊंगा पीछे मेरा ठीक है कि अभी बताऊंगा इससे उसको रिपीट हो जाएगा ठीक है सर हलो है ओके ओके युकें गो थ्रू मैं आगे जाता हूं से तो इंस्टॉलेशन में आप एक चीज ध्यान रखिएगा जो अभी काफी ज्यादा प्रॉब्लेम चल रहा है प्रॉब्लेम नहीं सर अर्गुमेंट चलता है सर तो वह है अर्थिंग कॉमोन अर्थिंग वैलू अभी तो सर लेस देन टू ओम्स हम लोगों ने लिखके रखा है लेकिन एस पर लेटेस गई करते हैं हमारा टैन में भी हम लोगों ने रेकॉमेंट किया है अगर अर्थिंग आप यूज कर सकते हैं इप दा कॉमोन अर्थिंग इस ओनली फॉर दे इलेक्ट्रानिक इंस्ट्रॉमेंट लाइक याई डेटा लॉगर एक्सल काउंटर यह सब इंस्ट्रॉमेंट का यह और बस में यह को हम लोग उसको करने का सरेशन नहीं करेंगे तब आप इसको अर्थिंग को शेपरेटली लेकर जाकर अर्थपीट में बढलिए और आर्थपीट में चाहे很iser कोई दिक्ट नहीं अर्थ बस में उस से में common मत कीजिए रिले रूम के अंदर जो आर्थ बस रहता है उसमें आप सिर्फ आप सिर्फ तभी common कीजिए जब उसपे IPS का इर्थ ना हो या रिले रेक का इर्थ ना हो तो सकता है या फिर इसको सेपरेटली लेके जाके आप अर्थ इलेक्ट्रोड में कॉमोन कर दीजिए कोई दिखकर नेक्स्ट है जो मैं अभी बता रहा था कि कि आपका सिग्नल लॉस्ट टूइंट 2.5 किल हर्ज में आप जरूर चेक कीजिए इसको सिग्नल लॉस और यही दो बेसिक आता है इंस्टॉलेशन कमिशनिंग में बाकी देना है वाट के विल का जो बाकी जो स्टेंडर्स है वो तो मेंटेन करना ही है सिस्टेम चलने के लिए वही है कि अलम पैनल में जैसे मैं बता रहा था कि एक रिडंडेंट डीसी डीसी है इंडिकेशन स्टेशन मास्टर के साथ के पास पहुंच जाए ताकि एक इस डीसी कॉनवर्टर फेल हो गया वह पता चल जाए सिप्यू काड भी हम लोगों का रिडंडेंट है तीन में से अगर एक खड़ाब भी हो जाए तो भी सिस्टेम चलता रहता है तो उसका भी एक पहुंच जाएगा स्टेशन मास्टर साथ के पास और एक सिस्टेम फेल के अलम भी दिया गया है और पैललल्ली इसके साथ-साथ हम लोग यही कॉंटक्ट डेटा लॉगर को भी प्रोवाइट कर देते हैं ताकि सिगनल स्टाफ को भी पता चल जाए अब आते हैं फेलियोर में बैसिकली यूएफस याई का जो फेलियर है वह चार के टेटर के टेगोरी में हम लोग करते हैं रिले कॉम्प्रिमेंटरी फे लेक सकते हैं यह हम लोगों का रिले का फिजिकल कनेक्शन जो की 24 वोल्ट आता है जैसे मैं बता रहा था रिले का पिकाप और ड्रॉप कॉन्टक्ट होते हुए तू वागो टर्मिनल यह फ्लैट के दोबारा इंपूट काड़ 123456 में चला जाता है और सिप्यू काड़ यह एर कोड़ अलग होता है जैसे इंपूट रिले 1 एर कोड़ 11 इनपूट रिले 3 एर कोड़ 12 वैसे ही आउटपूट रिले का भी कॉम्लिमेंटरी एडर हो सकता है अगर क्यूंकि हम लोग आउटपूट रिले का भी फीडबेक कॉंटक्स करते हैं तो सारे कि कोई बिया से कॉंडिशन में दोनो जरो या दोनो चल्वीस नहीं हो सकता है अगर कउंटेक्ट O söyl kasih अगर सबसे पहले जो देखना है कि यह जो error code आ रहा है यह 3 CPU card में आ रहा है या फिर एक ही CPU card में आ रहा है क्योंकि आप यहां से देख सकते हैं up to this point यह यहां से लेके relay contact यहां से यहां तक यह common part है कि सारे input के लिए तो अगर दो CPU card में सेम error code आ रहा है तो चांस यह है कि इसका जो common part है उसमें failure है और अगर एक ही CPU card में वह error आ रहा है बाकी दोनों में नहीं आ रहा है तो या तो CPU card में या उसका corresponding input card में problem है तो अगर आपको दिखाई पर रहा है कि हाँ तो या तीन CPU card में सेम complimentary error code दस आ रहा है तो हम लोग सबसे पहले यह वागो बोड में चेक करेंगे रिले contact के उन्हें सारी रिले pickup है तो पीक अप contact में voltage आ रहा है कि नहीं रहा है तो ड्रॉप contact में voltage आ रहा है कि अगर voltage आ रहा है तो इसके बाद हो सकता है यह flat के बिलख़़ा वह यह पी टर्मिनल loose fitted हो और अगर एक ही CPU card में problem आ रहा है तो उसका input card को हम लोग change करेंगे या अदल बदल करके देख सकते हैं कि problem कौन से input card में है अगर input card में problem नहीं है तो वह हो सकते CPU card में problem तो एक से ज्यादा CPU card में same error code आया तो common part को चेक करेंगे जैसे कि डिले कॉंट्रैक्ट टर्मिनाल फ्लैट के बिल वगएरा वगएरा और एक ही CPU card में error code आ रहा है तो उसका input card या फिर उसी CPU card को कुछ ना कुछ प्रॉब्लेम है यह होगे complimentary error of input card उसी का error code list यहाँ पर मैं दे दिया हूँ for your ready reference और कुछ कि इसके बाद जो आता है वह है आउट्पूट रिले फेल टू पिकप जैसी इंपूट का फ्लोव पॉंट्रैक्ट करेंट सब्सक्राइब सब्सक्राइब होगा तो सबसे एदर कोड़ आएगा फर्स्ट आउट्पूट रिले के लिए इसकेंड आउट्पूट रिले सबसे पहले हमको देखना पड़ेगा कि उसका आउट्पूट रिले का इंडिकेशन जल रहा है कि आपको दिखा आपने जाके सिस्टेम का आउट्पूट रिसेट करने के बाद मांन लेते आउट्पूट आईरर कोड आ रहा है असी तो इसका मतलब है इंडिकेशन नहीं आ कर दीजेंज. कर दीजिए और अगर आउटपुट कार्ट का इंडिकेशन आ रहा है तो नेक्स टेप क्या करेंगे एक चीछ याद रखिएगा यह इंडिकेशन आके जला हुआ क्योंकि तीन सेकेंड से ज्यादा उसको आउटपुट का इंडिकेशन सिर्फ और सिर्फ तीन सेकेंड तक चलेगा आपने सिस्टेम को रिसीट किया सिस्टेम लिंक अप हुआ आउटपुट रिले का इंडिकेशन नहीं आया जो कि होना चाहिए और यह एर्र कोड आ गया इसका मतलब है और अगर इंडिकेशन आया फिर भी एर्र कोड आ रहा है तो नेक्स टेप में आप क्या करेंगे यह वागो टर्मिनल पे एक मीटर को ल के बाद या जैसे लिंक आ जाता है तो यहां पे वोल्टेज़ा आपको मिल जाना चाहिए मीटर में आपको फोल्टेज मिल जाना चाहिए 400श вместе तक ही आएिगा कि अगर आपको वोल्टेज नहीं मिल रहा है तो फिर आपका प्रॉबलम है और अगर वोल्टेज मिल रहा है तो हो सकते हैं यहां से जो तार गया है या फिर रिले का को किसी कर सकते हैं इसके बाद आता है जो जिसके बारे में थोड़े दिर पहले पूछ रहा था तो बेसिकली लिंक फेल में 33 और 34 आता है lift के अंतर्य निक से अम लोग शुरू करते हैं सबसे पहले सब से पहले देख लेता है कि पीछे उसके बाद एक फिजिकल चेकिंग कर लेते हैं कनेक्टर वग्गरा सब कुछ ठीक लगा हुआ है कि नहीं उसके बाद यह जो लूप नॉर्मल स्वीच है मोडेम के पीछ उसको हम लोग लूप पोजिशन में डालते हैं अगर लूप पोजिशन में डालने के बाद 06 गया तो डैट इंश्योर्स की आपका इस एंड का जिसे एंड में आप है 06 आ गया आप अगर जिसेंड में है उससेंड का सीटी कार्ड और दीजिटल पार्ट से यह पिटल पार्ट ऑफ मोडेम और सीजिकार्ड चाहिए और उसका बिच का जो तार है डेफिनेट्ल वह वह अगर जिरो सिक्स नहीं आया तो फिर इसका मतलब है या तो आपका सीसी काट खड़ाब है या फिर आपका मोडेम खड़ाब मॉडम मादरबोर्ट के पीछे से 3 तार आके मोडम में घुज रहा था उस 3 तार से जो ATX और RX है जो कि मैं नंबर बताया यह फिर के पीछे एक black color का टैर्मिनल गांपे टर्मिनेटेड भी रहता है यह दोनों को कारने से जिरो शिक्स आना चाहिए अगर जिरो सिक्स नहीं आता है तो इसका मतलब है आपका च्पट करने से अगर जीरो तो सीजी काड़ ख़राब है और लूप बेक करने से जीरो सिक्स नहीं आ रहा है इसका मतलब है आपका मोडेम ख़राब जो यह तो हो गया इसके बाद मोडेम चेक करते हैं यह पल पार्ट मैंनेपले जैसे आपको बताया था मेंण वोल्ड करते हैं जो लोग मेंटेनीं में और इंस्ट्राशण का मीलम निकल तुछ जल रहा था ठीके थे उतना निकल रहा है कि नहीं चेक करते हैं अगर उसी के आस-पास है इसका मतलब मुडिम का TX बैलू टीक निकल रहा है अगर नहीं निकल रहा है तो इसका मतलब मोडम का इनलोग पार्ट खड़ा वे वैसे ही आरे एक 50 mili volt से नीचे नहीं जाना चाहिए अगर 50 mili volt से नीचे चला गया तो इसका मतलब या तो communication channel में problem है या फिर दूसरे end का modem में या फिर दूसरे end का system में कुछ problem है और अगर 50 mili volt इसी जो इसी प्रोसेस मैंने बता है आपको आप लोगों को सर इसी प्रोसेस को एक फ्लोचार्ट के द्वारा यहां पर या गया है लिंक पेल जब आता है तब हम लोग कैसे चेक करते हैं कि इसके बाद का कुछ हार्ट वेलियर से आई सी वगएरा खड़ाब हो गया है तो उसके वज़े से भी कुछ कुछ आता है तो इस समय आप लोग कुछ नहीं कर सकते हैं नॉर्मली टेस्ट वगएरा कुछ नहीं करना परता है उस समय जैसे कि यह सारे एर्र कोड़ आया तो आपको कुछ नहीं कर ना परता है अगर एक ही सीप्यू कार्ड में आया है तो फीर हो सकता है तो वो चेंज कर दीजिया और एक से ज्यादा सीप्यू कार्ड में यह आ तो इसको काट कौन सा रिप्लेस करना है वह यहां पर लिखा हुआ है एक चीज याद रखिएगा ऐसे एर्र कोड आने से एक बार रिसेट करके जरूर देखिएगा कि रिसेट करने से यह ठीक हो जा रहा है या नहीं इसके बाद एक चीजूल मेंत्रयनिक के लिए हम लोग रिकुमेंट करते हैं यहां पर कान सा चेक करना हैं करना कान सा मिलिवल्ट चेक करने बखाangen और यह जो साईट में यह से ये लिए यह लिखा हुआ है यह यह NICK हो प्रेश्ट का एक बेसिक आईडिया से हम लोगों ने बनाया यह आप लोग चेंज कर सकते हैं चेक कर सकते हैं यह शीडियूल मेंटेनेंस रिपोट उसके बाद जो है एप्लिकेशन जाने से पहले आप लोगों से मैं पूछना चाहता हूं सब्सक्राइब कुछ वैरी जा कि इसके बारे में चाहता है हलो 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 है आपने एक कार्ड में सर यह था ना है पावर एसडी सीडी और आड़ी हाँ सर थोड़ा इनके बारे में बताई ही साथ सर अब लिग लिजीए मतलब कारीयर मतलब मोडम भीम इस्टैबलिश कर चुका है तब उसका क्योड़ कोई भी मोडम पहले आपकस का करते हैं तो उसका चलता है उसके बाद ऑडिजिनल डेटा जैसे की सी कार्ट से डेटा निकलता है वह डेटा मोडेम के पास पहुंच रहा है और वह उसको प्रांस्मीट कर पा रहा है तो वह करता है रिसीव डेटा दूसरे एंड से जो मोडेम का डेटा आके पहुंच रहा हैं करियर अगर वह उसके पास डेटा पहुंच रहा है तो और लास्ट में आता है लूप मतलब दोनों जब आपस में लिंक आप होने का कोशिश करता है तब यह लूप इंडिकेशन फ्लिक करत जाता है तो फीर जल जाता है उसके बाद जलने के बाद जाने और आने में सब्सक्राइब करेंगा अगर उसको मिल रहा है डेटा तो आड़ी करेंगा जैसे अभी तीन अप्लिकेशन फ्रिडॉमिनेंट वह ब्लॉक इंस्रूमेंट के साथ तरफेस as a failsafe marks in block proving with excel counter as a failsafe marks in block proving with excel counter or as a 16 io multiplexer in a abs ibs gate slot transfer application यह तीन आप्लिकेशन में यह भी यूज हो रहा है फर्स्ट जो एप्लिकेशन है इन इस एप्लिकेशन यह क्या करता है जो सारे block instrument के interface की सबसे एस जी निल्स डाइड यह सारे block instrument का DC जैसे मैं बता रहा दाथा DC voltage को लेता था लेके individual relay को pick up करता है और उस रिले को दूसरे end में थ्रू ओएफसी channel भेज देता है और दूसरे end में उस रिले का contact से लॉक इंस्ट्रूमेंट का as per the requirement operation होता है इसमें इसमें जो आयो रिक्वियर्ट होता है अगर एस जी चलाना है तो वैसे 16 आयो है लेकिन एस जी चलाना है तो सिर्फ 8 आयो से हो जाता है निल्स में 6 आयो डाइड ओ टील वियाई में 8 आयो और अगर पुछ बटन टील वियाई है जैसे पोदा नूर का है वो उसको अगर साथ इंटर्फेस करना चाहते हैं जो उसमें साथ आयो यूज होता है नेक्स्ट अप्लिकेशन है यूफस बियाई का एस इन इंटीग्रल पार्ट आफ फेल से मल्टिप्लेक्सर इन ब्लॉक प्रूविंग विद एक्सल काउंटर एस पर आई एस एस एक्सो पांच दो आज इंस्ट्रुमेंट मतलब लाइन क्लिया लेते हुग आपको कोई कोई कोपरेशन एक्टिफ कोपरेशन दूसरे एंट से नहीं जाहिए सिर्फ और सिर्फ एक चाबी है जिसके द्वारा एक अगर कॉंसेंट दिया हुआ रहेगा तो फिर आप लाइन क्लिया ले सकते हैं यह लिज्वाल इंडिकेशन देता है कोई हैंड YEल टैप नहीं है हएक और एक बातल इंफॉर्मेशन का अज 7 solution में है त्रेन है कि नहीं सारी इंडिकेशन और चेहांगा इंट्सरेशर सब्सक्राइब और क्योंकि मुझस है कम्म जो कोपा और कियोंकि इसका मक्स है कटीकर उसक्राइब PR यह कोईगी केशन चैनल में काम कर सकता ऐसकर लेकूद का कि लब ब्लॉकम्त हमकोट कि आप लोगs जानते हैं कि आपका जो तो एक्सेल काउंटर है है यह अच्छान कोई भी मीडिया में में काम कर चलता रहा है कि अन्टुमेंट होंने के वज़े से कूछक फैलंत को एसे बनाएं ताकी यह लोग यह इंस्टूमेंट को तो ऐसे बनाया गया है ताकि यह कोई भी मीडिया में काम कर सकते और नेक्स चीज जो यह अभी जो लेटेस्ट डिवलप्मेंट है सर यह है यह यह है यह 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 पिए आई कोई भी एक्सल काउंटर और टेलिफोन तीनों चलने के लिए तीनों ही अभी सर्ड डार्क फाइवर में चल सकता है तुझी अभी डार्क वाइवर में चल सकता है और तीनों को चलने के लिए कि लेजी देने से फिंगर आप टोटल कि ब्लग इंस्त्रूमेंट को चलाना चाते हैं मतलब सिंगल लाइन हो Yakis सिंगल में आंग आप आप अम को देंगे और अगर डर्ट ऑल लाइन हो तो चार्ट डर्ट फाइवर अगर आप दे देंगे को तो आपका थे टीयोड निटी siamo आप अरग में लिए उसके बदले हमको क्या मिलता है सेम कॉम्यूनिकेशन लाइन विसके बदले तो चाहते हैं तो आगर आप डाल सकते हैं तो सिदा-सिदा हमको फाइवर दे दीजिए इसमें और एक फायदा है वह है यह सर्फ फेलियोर किसका है आप बोलेंगे आपका चेनल ठीक है मैं बोलता हूं नहीं मेरा रहता है यह फिर अर्गूमेंटेशन लगा रहता है यह भी खतब हो जाएगा फिर मेरा सिप्टेम खड़ा वे इसके वज़े से फेल होगा यह बीच में पीडी मक्स या एस्टी एम यह जो इंटर्मिटेंसी इसके वज़े से जो फेलियोर का चांसे है तो वो टोटली जीरो हो जाएगा और सिग्नलिंग परपस अगर आप कॉम्मिनिकेशन को छोड़ दें खाली सिग्नलिंग परपस में यूज करें तो मेरे ख्याल से यह काफी बहतर होगा सर नेक्स्ट यह सिस्टेम है क्या फ्रेंशर वार्क ऑन एब्सुलूट ब्लॉक सिस्टेम जैसे कोई भी स्टैंडर ब्लॉक इंस्ट्रूमें में होता है एक्सल काउंटर रहता है दोनों एंड में वेरिफाइ करने के ल सब यहां पर रहता ही है इसके साथ साथ एक एडिशनल यह है कि दोनों एंड स्टेशन मास्टर को अलग अलग से बजर पहुंचता है जिसको स्टेशन मास्टर साब को अग्णोलेज करना पड़ता है अगर अग्णोलेज नहीं भी करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है सबसे कम है और ऑपरेटर इंवल्मेंट भी इसमें सबसे कम है ताकि जितना उपरेटर इंवल्मेंट होगा उतना फेलियोर होने का चांसे रहता है और चैन्स कम रहता है और चैन्स देंसिटी आपका लाइन क्यापसिति काफी बढ़ सकता है यह सिस्टेम अगर आप इंट्रूड्यूस करते हैं तो इस इस दा सेक्शन में ब्लॉक क्या क्या सिस्टेम चाहिए एक ब्लॉक मैनल यूफस्विया डिले रैक टेलीफोन और स्स्द्स इंगल लाइं और यह डबल लाइं इस इस दा ब्लॉक मैनल इसमें सारे इंडिकेशन रहता है लाइं सारे इंडिकेशन इसमें दिया हुआ रहता है और आपका अदिश्टी मैं आपका एंडिकेशन पार्ट रहता था उस्टेमल उसका खोई अलंक से कोई अलग से इंडिकेशन नहीं था यह ब्लॉक इंस्ट्रिमें्ट में । लेए है disruption मैं यहाद रखिए गान पर यहाद रखेगा यहां पर तो दूसरे अंड में बढल घृता है इसलिए यहां पर बेल बच सकता है या कोई चांस नहीं को बता दे कि इसमें बेल कोडिंग नहीं हो सकता है कोंकि यहां पर बेल कोडिंग का जरूरत भी नहीं सिस्टेम में और पॉल अटेंशन के लिए इधर बेल प्रेस करके रखे तो दूसरे एंड में बजर बचता रहेगा लाइन क्लिया लेतवक बेल और ट्रेंड गॉइंग तो दोनों बटन को एक साथ दबाए और उसके वाज़े से आपको PGT 3 सेकेंड के बीच में मिल जाएगा और एक important बात है कि यहाँ पर essence की out होने से total block instrument lock नहीं होता है थारे block instrument के जगा यह एक difference है बोथ double line and single line की essence की जब आप out कर देते हैं और निकाल लेते हैं तो total block instrument lock नहीं होता है essence की out होने से सिर्फ और सिर्फ आप sending को रोख सकते हैं अपने end से गारी को भेजना रोख सकते हैं दूसरे end से चाहें तो आपके section में गारी भेज सकते हैं अगर आप essence की निकाल ले तो भी अगर आपको आप चाहते हैं कि आपका sending और receiving दोनों lock हो जाए तो single line के लिए shunt release की को in कर दीजिए और EKD से चावी को निकाल दीजिए for single line अगर आप चाहते हैं for single line की आप ना गारी भेज पाए और ना गारी ले पाए तो shunt release की जो की इस पैनल के उपर है उसको in कर दीजिए और EKD से चावी को निकाल के अपने पास रख दीजिए और double line वहाँ पे आप SMS की और LCB की दोनों को आउट करके अपने पास रख दे तो दोनों, double line में SMS की sending line को block करता है, LCB की receiving line को block करता है, और single line में SMS की sending line को block करता है, और shunt release की both sending and receiving line को block करता है, cancellation cooperative है, जब cancellation करना पड़े, कोई भी cancellation, normal cancellation, pushback cancellation, system, किसी कालन से flashing हो रहा है, normal नहीं हुआ है, कोई भी condition में अगर cancellation करना चाहते हैं, तो sending end या फिर TGT end से cooperation बटन दबाये जाएगा, TCF end में bell cancel बटन को दबाये जाएगा, और 120 सेकेंड बाद ही system line close में आएगा, कोई भी cancellation हो, और एक चीज़ याद रखिएगा, cancellation counter भी बढ़ेगा, सिर्फ और सिर्फ TCF end में ही, यह सेम double line, this is the relay disposition chart of double line block instrument, इसमें मैं ज्यादा नहीं जाता हूँ, अब लोगों के बाद में अगर देखना चाते हैं, तो हर एक डिले का description मैनुवल में भी रहता है, यहाँ पे भी दिया गया है, इसके बाद special maintenance, जब UFSBI का जो maintenance normal कोई भी application हो, तो उसके maintenance के बारे में मैं बता दिया था, पहले ही UFSBI का, अब additionally अगर block proving with axle counter यूज़ कर रहे हैं, तो इसमें आपको यह 10 या 11 चीज़ आपको additionally maintain करना पड़ेगा, जैसे advance starter green ना हो जाए, line close है, उस समय advance starter green ना हो जाए, safety, safety interlocking check maintenance नहीं बोलूँगा, safety interlocking check बेसिकली है, और train online condition में signal green नहीं हो रहा है, दूसरे दिन में गारी निकल गया है, फिर भी line close नहीं हुआ किसी कारण से और आप इधर से signal लेने का कोशिश करके देख सकते हैं उस समय अब कभी भी maintenance में जाते हैं, system को line clear लीजिए, signal को green कीजिए, UFSBI को fail कीजिए, करके देख लीजिए कि signal green का green रह जाना चाहिए, यह बहुत ज़रूरी है, नहीं तो क्या हो सकता है, सर, signal in face of approaching trend जा सकता है, तो एक loop दिया रहता है, contact को bypass किया हुआ रहता है, वो चेक करने के लिए यह time to time जरूर मेंटेन कीजिएगा, चेक कीजिएगा, और बाकि सारे safety test यहां पर दिया हुआ है, यह पहले वाला था single line के लिए, this is for double line, और next, maintenance recommendation, यह हमेशा recommend करते हैं, कि आप लोग division wise एक प्यार जरूर कहीं पे भी, आपका division office में हो, या ACC office में हो, कहीं पे भी आप लोग एक प्यार block instrument जरूर चालू करके रखे, जरूर चालू करके रखे, with axle counter everything, और उसके अंदर जो electronic card है, उसको आप अपने spare electronic जो आप लोग खरीद रहे हैं, या फिर repair करवा रहे हैं, उसके साथ rotate करते रहें, check करते रहें कि हाँ, आपके पास जो spare है, दोजार in working condition or not, और जरूरत पर है तो उसके field के card के साथ भी interchange अगर कर पाए तो कर लीजिए, तो बहतर रहता है sir, आप लोग जब failure के time जाएंगे, तो आप sure रहेंगे, और जब failure के time आप जाते हैं, failure rectify करने के लिए, तो अगर कोई card का जरूरत पर है, तो आप ये working system से ले लेके जा रहे हैं, तो वो working है, ये बहुत जरूरी है, नहीं तो क्या होता है, आप एक कोई card लेके गया है, failure के समय, आपने हमको phone कि हमने बताया कि हाँ sir, मुझे लग रहा है CC card खड़ा है, kindly change करें, आप एक card लेके गया है, जिसके बारे में आप खुदी confident नहीं है, कि वो card भी चलता है कि नहीं, आपने लगाया, लगाने के बाद देखा नहीं ये card नहीं चल रहा है, तो मुझे क्या लगेगा, कि problem दूसरे जगा पर है, वो card में problem नहीं है, CC card में problem नहीं है, दूसरे جगा पर है, तो मैं दूसरे contact में, या दूसरे CPU card में, इस सब में चला जाँगा सीर्फ वर इस वजए से कि आपने जो स्प्यार कार्ड लेके आये हैं that is not in working condition और इसमें failure rectification जो है mean time to rectification mttr काफी बर जाता है तो failure rectification के समय अगर स्प्यार कट कर जरूरत परे तो हमेशा कोशिश कीजिए वर्किंग सिस्टेम से लेके जाएं अगर हो सके तो दिस इस आवर एडवाईस आप ट्राइटु मेंटेन फेलियोड डिटेल्स आफ दा कार्ड्स अब लोगों के तरफ से खरीदने का उसके आगे आप जो समझें यह इस अनली रेकोमेंडेशन आप लोग ऐसे एक चोटा-चोटा मॉडेल रूम बना सकते हैं डिवीशन वाइस जो हम लोग आडियो में बना के दिया हैं यह लगवाग एक इतना बाड़ा पंद्रा फूट के अंदर एक त्रेट लाइन लोग बिचाकर रखते हैं विद आक्सल कांटर और सिस्टेम एफ में जलाते हैं इसमें दो फायदा होता है एक तो आप लोग ट्रेनिंग दे सकते हैं नयवढंदे को यह सहमाया या कोई भी आया प्रेनिंग दे सकते हैं ब्लॉक इंस्त्यूमें तो यहां से लेके जाने से आपको क्या सुभीदा रहेगा आप कॉंफिटेंट रहेंगे 100% कि हां आपका सिस्टम चल सकता है यह मॉडल रूम यह लोग का आफिस में हम लोग उने खुद बना के रखे हैं जहां पर हम लोग इस ब्लॉक इंस्ट्रूमेंट इंटर लॉकिंग यह सब करके रखेंगे और इंटर्नल ट्रेनिंग इसके बाद नेक्स्ट इसके बारे में थोड़ा बैक्ग्राउंड है सर आई बीएस के बारे में जो आप लोग मेरे से जादा जानते हैं फिर भी लिखा हुआ है स्थी स्टेशन पर या फिर एक्सल काउंटर विशेट को क्या में लेकर जाते हैं यह जो लेटेना देना होता था पहले से होता था यह जिए जिसमें हर 2 km में रिपीटर डालना परता था और अगर क्वार्ट के विल होगा तो क्वार्ट के विल में भी किया गया है काफी जगा में लेकिन उसमें दूसरा टाइप का प्रॉबलम हो जाता है लेकिन किया गया था उसके बाद यह यह प्रॉबलम आया परस्ट आउट्डोर फिल्ट के विलिंग तो बहुत जादा करना परता था कि इसमें टाइम ज्यादा लगता था और आपका कटिंग रिले मेंटेनेंस आफ के विल यह सब एड़ेट प्रॉबलम साथ चोड़ी होने का प्रॉबलम काफी ज्यादा वर्ट सकता है अगर फेलियूर होने का चांसे ज्यादा होता था अगर कोई कट जाए तो इसमें कोई बैक अप नहीं है वाट के विल का बैक अप डालने के लिए और एक वाट के विल दूसरे मतलब ट्रैक का इस साइट से एक वाट के विल दौर करवाना इस सब प्रॉबलम फेस किया गया लेकिन जब से हम लोग एक्सल काउंटर को यूस कर रहे हैं जो कि फाइवर में चल सक लेकिन एक्सल काउंटर तो चल गया लेकिन जस्ट ड्यू टुटी सीग्नलिंग के विल आपका आई भी फेल हो गया यह हो सकता था यह जो था तो हम वह ने जो सॉलूशन ऑफर किया कि आई बीस को क्यों ना मतलब यूफ इस से चला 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 यह जाए चलाने का यह एक स्पेयर लेके आप सिधा-sिधा यूफ फेस ब्याइए डाल दीजिये नहां कोई सिगनल एपिदेशन का जरूरत है सिगनल रिपीटर रिले का जरूरत नहीं आहां आप सिधा-सिदा दो वे यूफ इफस इय लगाई है और सिस्टेम को चलाई ए तो आई पीएस का जो इंस्टलेशन कमिशनिंग था वो काफी कम समय में हो सकता था और अभी इंप्रूफ कर सकते हैं मतलब एक आपने सकता है तो यह जो इंप्रूब्मेंट आफ रिलाइबिलिटी यह भी आपका एड़ेड हो गया जब से अपने यूएफ यूज करना शुरू कर दिया तो इसी आडियो स्कीम ने जो रिकमेंट किया था त्रूफ स्टेट आप लेके जा सकते हैं या लेके आ सकते हैं उसका एक डीटेल्स और जो मैं पहले बता चुका हूँ एडवन्टेज वह ही यहां पर लिखा हुआ है सेम आइडिया आप ABS में भी यूज कर सकते हैं और RDSO स्कीम में हम लोग ABS को भी यूज किये हैं यूज कर सकते हैं अभी नेक्स हम आएंगे इंप्रूब्मेंट्स इसके पहले आप पूछ सकते हैं सुबाश इसमें जैसे आटो से आटो सिगनलिंग जो दिखाया रहा है आपने यूजिंग कि इसका डिटेल स्कीम है किसी सेक्षिन का हां सर डिटेल स्कीम है सर तो वह थोड़ा शेयर करिए गयर हां सर आपका यह दीचेगा सर कांडी हां मैं आपको कम्निक्रीट कर दूंग कर दीचेगा सर वह हम अवलेबल कर देंगे कोई दिक्क्रत नहीं है कि जो आप बोल रहे हैं कि इसका आई-पेस से अलग होना चाहिए है लेकिन इलेक्ट्रोनिक है बेसिकली लेकिन वह पावर जेनरेट करता है उसमें होने से उसका बहुत ज्यादा होता है अलग मतलब ऐसा नहीं कि आप आर्थपीट में जाके फिर से मेरे लिए अलग से आर्थपीट बनाइए नहीं है कोई ज़रूरत नहीं लेकिन लेते हैं आई-पेस रूम डिले रूम आसपास में है ठीक है सर आई-पीस से ज्यादा करे अगर अर्थबस में वही आई-पीस का अर्फिंग लगा हुआ है मान लेते हैं उसका डिस्टेंस है फाइब मीटर ठीक है आई-पीस से आपका अर्थपीट जो की काफी डिस्टेंस है 10-15 मीटर हो सकते है क्योंकि वह बाहर जा रहे हैं तो डिस्टेंस कम होने के वज़े से टीन मीटर का डिस्टेंस है मेरा यूऐ फिस वी टू अर्थबस में जो वोल्डेज छुई आया है वह जादा डिस्टेंस ट्रेंस में ट्रेंस करेंगा हमेशा यूए फिस प्रेंगा इसलिए हम लोग बूलते हैं कि अर्थ बस कॉमन मतलब आप अर्थपीट कॉमन किजे को सबसे पहले आपको तो बताना पड़ेगा क्या रहा था क्योंकि अलग-अलग रीजन से हैं को अगर बता देंगे तो मैं आपको एक्जैक्ली बता सकता हूं कि वह सिस्टेम क्यों है हो रहा है तो उसके वज़े से वह एर में चला गया तेंपरेचर का तेंपरेचर के वज़े से नॉर्मली प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए क्योंकि हम लोग जो इंस्ट्रुमेंट का आइसी वगएरा यूस करते हैं यह इन इस्ट्रियल ग्रेट वार्क फो मैंनस टेंट टू प्लस सेवेंटी डिग्री और यह आडियो सो में हम हम लोग टेस्ट भी करते हैं और इसका जो रूटीन टेस्ट होता है हम लोग का उफिस में उसमें भी हम लोग जीरो माइनस टेन टू प्लस सेवेंटी डिग्री तक टेस्ट कर लेते हैं इसमें सार। अभी इसका प्रोविशन नहीं है सर अभी हम लोग इसको सब्सक्राइब कर रहे हैं सर डेटा लॉगर तक तो नहीं पहुंचा पाएंगे हम लोग एक अपना डेटा लॉगिंग फेसिलिटी की एरर हुआ था कौन से एरर आया था और किस समय आया था वह फेसिलिटी हम चल दर लगभग हो चुकआ है ईसके इंडिवीज़ोरी को कैसे इंप्रूफ किया जा सकता है और सेकेंड पार्ट है कि इसका जो एप्लिकेशन में क्या-क्या इंप्रूब्मेंट के लिए हम लोगों ने पहले हम लोग अपने खुद का सब्सक्राइब करते हैं लेकिन अभी वर्ल रिनाउंट जो सब्सक्राइब करते हैं और इसका यह क्वेशन भी आया है और पावर लाइन के लिए जैसे आप देख सकते हैं यह नॉर्मली ग्रीन है तो यह सब्सक्राइब हो जाता है तो इसको चेंज करना पड़ता है तो इंडिकेटिंग टाइप सब्सक्राइब के लिए यूज करते थे अभी फिलाल कम्मुनिकेशन के लाइन के लिए पहले हम लोग यह ओवियो का जो औरेंज कलर का आप देख रहे हैं इस फोटो में यह पहले यह इंडिकेटिंग टाइ करें जो कि कम्मुनिकेशन लाइन सब्सक्राइब यह कर रहे हैं तो इसके लिए भी हम लोग यह कर रहे हैं डेवलोप नहीं सर बातचीट चल रहा है सरोवियो कि ताकि उसमें स्प्यार कॉंटेक रहे और स्पीडिस का कॉंडिशन भी डेटा लॉगर से मॉनिटर हो सके नेक्स्ट है ऑटोमेटिक मीडिया चेंजवर बासिक डिया बेसिकली है सर हम लोग जो हम लोग का आरेश टूथरीटो डेटा निकलता था सिस्टेम से वह रिफस्वी जो आलेश टूथरीटो आउट होता है वस आरेश टू-322 को रिफस्वा डिवाइट कर देतें यहां पे जैसे आप देख रहे हैं देख रहे हैं यू इस जो डेटा आ रहा है वो बिसिकली दो हिस्सों में डिवाइट कर देते हैं और इस टू-30 को और इस डिटा को हम लोग फूम ने दूसरे एंड में बेज़ देते हैं अब मोडेम एव और मोडेम बी कुछ भी हो सकता ह और दूसरे एंड में हम लोग उस डेटा को लेके जो डेटा हेल्दी है उस डेटा को हम लोग को देटा को івेएक देटा को हम लोग UV ह favu करते हैं और जब भी कोई एक चैनली फेल हो सब्सक्राइब्सक्रा जाता है तो इसका यह फाइदा हुआ कि आ quickest तो चेंज ओवर विदाउट एनी human intervention, automatic change होता है, second है, change over time is so less, कि UFSBI का कोई output relay drop नहीं होगा, at least UFSBI को पता भी नहीं चलेगा, it will change over to the other channel, third point is, कि ये दोनों channel को continuously monitor करता रहेगा, data logger, और दोनों channel का health, आपका working on non working, दोनों channel का health का condition, data logger को देता रहेगा, ताकि आपको पता चले कि हाँ, ऐसा नहीं हो कि अब फेल हो गया, उसके बाद वो second channel में जाने गया, तो देखा वो second channel भी खड़ाद है, ऐसा नहीं हो कि आप दोनों channel monitor होता रहे और non working channel भी monitor रहेगा, और उसका health भी data logger से आपको मिलता रहेगा, this is the automatic media changeover, नहीं तो इसमें media जो है, उसको monitor कैसे करेंगे, मीडिया मतलब channel, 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 channel की जो health of the channel, चैनल का parameter हम लोग monitor नहीं करते हैं, basically जो media changeover है, RS-232 level में आने के बाद, यह आप देखेंगे, यहाँ पे monitor जो portion है, that is the RS-232 portion, ठीक है सर, नहीं, okay, RS-232 port monitor है, लेकिन उसके बाद में जो मेरा other station में, जो via e1 या भी voice channel की थूर जा रहा है, तो वो basically media की monitoring तो वो है ना, यह up to RS-232 level तक है या आगे तक है, यह up to RS-232, basically यह जो RS-232 यहाँ से निकला सर, यहाँ से निकल रहा है, यहाँ से निकल रहा है, RS-232, वैसे ही दोनों end से आ भी रहा है, यहाँ पर यह एक माइक्रोड़ ने बांद रहा है,